अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? आज होम लाइफ में मैं आपको French fries यूनिक मसाले की सिखाऊंगी। ये बच्चों और बड़ों सभी को बहुत पसंद है। तो चलें रेसिपी की तरफ चलते हैं। तीन बड़े साइज़ के आलूओं को मैंने इस तरह से कटिंग कर ली है इसकी। फिर इसमें मैंने two tablespoon cornflour, two tablespoon मैदा, एक टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून काली मिर्चों का पाउडर और हाफ़ टी स्पून लहसुन पाउडर और हाफ़ टी स्पून ही कुटी हुई लाल मिर्चों का पाउडर। इन सब मसालों को मैं इन आलूओं की चिप्स में डाल दूंगी और अच्छी तरह से मिक्स करूंगी। ये बच्चों और बड़ों सबको बहुत पसंद आएगी, बहुत टेस्टी बनती है। इस टाइम आलू बहुत गीले नहीं होने चाहिए, ज़रा ड्राई होने चाहिए। थोड़ी देर पहले आपने धो के फिर इसको थोड़ा सा ड्राई करके इसमें मसाला डालना है। एक हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें अजवाइन भी डाली थी, तो ये मैं अच्छी तरह से इसको अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। ये थोड़ा ड्राई ड्राई ही होगा, थोड़ा सा हम इसे मिक्स करेंगे तो लाइट सा ये गीला सा हो जाएगा, पर कोई बात नहीं, आपने इसको थोड़ा थोड़ा करके डालना है। फिर मैंने एक पैन में ऑयल पहले से ही गर्म कर लिया था। ये देखें, फैला के थोड़ा थोड़ा डालें ताकि ये आपस में जुड़े नहीं। इन सब आलूओं को मैं थोड़ा थोड़ा करके इसमें डाल दूंगी। फिर इसमें डाल के इनको हमने हिलाना नहीं थोड़ी देर, दो दो से दो मिनट तकरीबन इनको ऐसे ही तेज़ आंच पे पकने देना है। तकरीबन दरमियानी हो, बहुत तेज़ आंच नहीं होनी चाहिए। इसमें हमने इनको पकने देना है थोड़ी देर। अब ये देखें थोड़े से ये कुक हो गए हैं, तो इनको आगे पीछे कर लें, थोड़ा ऊपर नीचे कर लें। ये लाइट गोल्डन कलर आ गया। जब इनका ब्राउन कलर आ जाएगा प्यारा सा, फिर हमने इनको निकालना है। अभी इनको हमने पिका पकाना है तकरीबन दो मिनट और पकाने के बाद ये देखें इनमें कितना प्यारा कलर आ गया है और ये तकरीबन निकलने वाली हो गई हैं। अब थोड़ी सी आंच हल्की कर लें और फिर इनको निकाल लें। अब ये तकरीबन पूरी तैयार हो गई हैं। अब ये मैं निकालने लगी हूँ। ये आपने ट्राई ज़रूर करनी है और मुझे कमेंट करना है ये आपको चिप्स कैसी लगी हैं। ये अब इसको निकाल लें, ये बच्चों और बड़ों सबको बहुत पसंद आएंगी। और अगर ये वीडियो अच्छी लगी हुई है तो आपने लाइक भी ज़रूर करना है और मुझे कमेंट करके बताना है कि किस चिप्स कैसी लगी है। Thank you.